prahar times की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं Firoj Hashmi, आप देख रहे हैं prahar times. Mumbai में लोकल ट्रेनों को लेकर लोगों ने किया आंदोलन। मुंबई लोकल चालू करो, Mumbai Local Train सेवा शुरू करो, इस तरह की नारेबाजी करते प्रवासी Virar स्टेशन पे सैकड़ों की तादाद में जमा हुए थे। दरअसल आज पिछले कई महीनों से यानी लॉकडाउन के शुरुआती दिनों से लोकल सेवाएं बंद हुई और अभी तक बंद है, जिसके चलते प्रवासियों को बाई रोड आना जाना पड़ रहा है और ट्रेन एक घंटे में प्रवासियों यानी यात्रियों को पहुंचाती थी मंजिल तक, लेकिन बाई रोड ट्रैवलिंग करके 4 से 5 घंटे में पहुंच जाते हैं। खास करके उन्हें दिक्कतों का सामना करना पड़ता है जो जॉब के लिए मुंबई के अलग अलग जगहों पर जाते हैं और इसी वजह से आज Virar Railway Station के बाहर आम जनता ने प्रोटेस्ट किया। ट्रैवलिंग टाइम ज़्यादा लगता है, बसों के लिए घंटों कतार में खड़े रहना पड़ता है और तीसरी समस्या ये भी है, ट्रैवलिंग में ज़्यादा पैसा लग रहा है। हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं, आप देखें कैसे लोग Virar स्टेशन के बाहर प्रोटेस्ट किया, ट्रेनें चालू करने की मांग की है। हालांकि लोकल ट्रेनें चालू हैं लेकिन आम जनता के लिए नहीं है, बल्कि सरकारी कर्मचारियों के लिए है। लोकल ट्रेनों की अगर बात करें तो सोशल डिस्टेंस मेंटेन नहीं हो पाती, इसके लिए सरकार ने आम जनता के लिए ट्रेनें शुरू करने की अनुमति नहीं दी है। लेकिन ये भी सवाल है, आम आदमी कब तक सब्र करेगा। यही वजह है आज सब्र का बांध टूटता हुआ दिखाई दिया। किसी तरह से पुलिस बल ने भीड़ को कम करने की कोशिश की। बहरहाल प्रदर्शनकारी अपने अपने घर अपने अपने स्तर पर फिलहाल चले गए। इसके पहले नाला सोपारा स्टेशन पर प्रोटेस्ट हुआ था और आज Virar स्टेशन के बाहर प्रोटेस्ट किया गया। बहरहाल ट्रेनें कब चालू होंगी इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। और इसी के साथ समाज राजनीति से जुड़ी हुई खबरों को देखने के लिए देखते रहें prahar times.